गेहूँ के बाद अब चावल के दाम बढ़ने लगे हैं। दरअसल इस साल कई राज्यों में खराब मानसून के चलते धान की बुआई में 15 फीसद की गिरावट देखने को मिली है। सरकार ने चावल के उत्पादन की समीक्षा करने के लिए 30 अगस्त को राज्यों के साथ बैठक भी बुलाई है। मिली जानकारी के मुताबिक गेहूँ के बाद चावल की कीमतों में बढ़ोतरी से सरकार टेंशन में है। कई राज्यों में खराब मानसून का असर धान की खेती पर भी देखने को मिल रहा है। उधर उत्तर प्रदेश, पश्चिमी बंगाल, बिहार, झारखंड में मानसून खराब देखने को मिला है। इसके चलते चावल की रोपाई में पंद्रह फीसद तक की गिरावट आई है। पिछले साल के मुकाबले मुकाबले अब तक धान की रोपाई में बड़ी गिरावट देखने को मिली है। सरकार ने चावल बुआई का डाटा जारी करना बंद कर दिया है। सरकार ने इस पर 30 अगस्त को राज्यों के साथ एक बैठक बुलाई है। आपको बता दें कि पिछले साल एक सौ उनतीस मैट्रिक टन चावल का उत्पादन हुआ था और वहीं भारत दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा चावल उत्पादक और सबसे बड़ा निर्यातक देश भी है। वैश्विक चावल व्यापार में भारत की हिस्सेदारी 40 फीसदी है। चावल के बढ़ते दाम पर फिलहाल सरकार की पैनी नजर है, क्योंकि बीते दो महीनों में चावल के दाम 20 से 30 फीसदी तक बढ़ चुके हैं। Bureau report, market times TV.